नमस्कार विद्यार्थियों, आज हम एंजाइम गतिकी के बारे में विस्तार से अध्ययन करेंगे। सबसे पहले एंजाइम सक्रियता। हम जानते हैं कि अधिकतर रासायनिक अभिक्रियाएं स्वतः प्रारंभ नहीं होती है, क्योंकि अभिक्रिया के अंतर्गत अभिकारक अथवा जो क्रियाधार होते हैं उनके अणुओं में ऊर्जा अवरोध पाया जाता है, जिससे वे क्रियाशील नहीं हो पाते हैं और उत्पाद का निर्माण नहीं होता है। तो इस प्रकार से क्रियाधार अणुओं के इस ऊर्जा अवरोध को कम करने के लिए हमें ऊर्जा की आवश्यकता होती है। अर्थात हम ऐसे कह सकते हैं न्यूनतम ऊर्जा का वह मान जो क्रियाधार अणुओं को अभिक्रिया में भाग लेने के लिए सक्रिय करता है, उसे सक्रियण ऊर्जा कहते हैं। इस प्रकार से हम देखते हैं कि सक्रियण ऊर्जा ऊर्जा का वह मान है, अर्थात वह न्यूनतम मान है जो उस अभिक्रिया में भाग लेने वाले क्रियाधार अणुओं को सक्रिय होने के लिए आवश्यक है, अर्थात एक न्यूनतम ऊर्जा अवरोध को पार करने के लिए उतनी ऊर्जा का मान आवश्यक है। यहाँ पर आप इस पिक्चर के अंतर्गत दो ग्राफ देख रहे हैं, जिसके अंतर्गत एक फर्स्ट ग्राफ में आप देख रहे हो इन एब्सेंस ऑफ एंजाइम, यानी एंजाइम की अनुपस्थिति में क्रियाधार को उत्पाद में परिवर्तित होने के लिए उच्च सक्रिय ऊर्जा की आवश्यकता होती है। जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, अधिक सक्रिय ऊर्जा का मान अधिक है। वहीं ये ऊर्जा का प्रारंभिक स्तर है, ये है जो ऊर्जा का अधिकतम स्तर है। तो इन बीच, इनके बीच में ऊर्जा अवरोध काफी बड़ा है। वहीं अगर एंजाइम उपस्थित होता है तो उसमें जो ऊर्जा अवरोध होता है, या ऐसे कह सकते हैं कि सक्रिय ऊर्जा के लिए आवश्यक ऊर्जा का मान कम हो जाता है। यहाँ पर आप देखोगे तो ये एंजाइम की उपस्थिति में सक्रिय ऊर्जा का मान लगभग आधा हो जाता है बिना एंजाइम की उपस्थिति के। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि सक्रिय ऊर्जा न्यूनतम ऊर्जा का वह मान है जो क्रियाधार अणुओं को अभिक्रिया में भाग लेने के लिए सक्रिय करता है। नेक्स्ट हम देखते हैं कि एंजाइम की जो क्रियाविधि है, किस प्रकार से एंजाइम है जो अपनी क्रियाविधि करते हैं और अभिकारकों अर्थात क्रियाधारों को उत्पाद में बदलते हैं। इस सिद्धांत को समझने के लिए दो प्रमुख सिद्धांत दिए गए हैं इस एंजाइम की क्रियाविधि को समझने के लिए। सबसे पहला सिद्धांत है वह ताला व चाबी सिद्धांत।
और दूसरा है एंजाइम की क्रियाविधि के संबंध में दिया गया सिद्धांत सिद्धांत वो है अनुरूप प्रेरण सिद्धांत। अब हम इनके बारे में समझने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले है एंजाइम सक्रियता का ताला चाबी सिद्धांत। ये जो एंजाइम सक्रियता का या एंजाइम क्रियाविधि का ताला व चाबी सिद्धांत दिया गया है, यह सिद्धांत एमिल फिशर के द्वारा प्रस्तुत किया गया तथा फील्ड्स व वुड्स के द्वारा इस सिद्धांत के बारे में विस्तृत अध्ययन किया गया। इस मत के अनुसार एंजाइम तथा क्रियाधार के बीच में पूरक का संबंध होता है। प्रत्येक एंजाइम अणु पर कुछ विशिष्ट बिंदु होते हैं जिन्हें सक्रिय स्थल कहते हैं और इन सक्रिय स्थलों पर विशेष प्रकार के क्रियाधार अणुओं का बंधन होता है। यानी अपन ऐसे कह सकते हैं कि ये जो आपके एंजाइम है, ये आपका जो एंजाइम दिखाई दे रहा है, इस एंजाइम पर विशिष्ट प्रकार के सक्रिय स्थल होते हैं और इन सक्रिय स्थलों पर ये जो आपका क्रियाधार है आकर के इस पर बाइंड हो जाता है। और एंजाइम और सबस्ट्रेट, यानी एंजाइम ताला के रूप में काम कर रहा है, सबस्ट्रेट आपका चाबी के रूप में काम कर रहा है। जिस प्रकार से एक चाबी एक विशिष्ट ताले के अंदर समाहित होती है, लगती है, उसी तरह से यहाँ पर एक सबस्ट्रेट विशिष्ट एंजाइम के साथ में उसके सक्रिय स्थल पर बंधित होता है और एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स का निर्माण करता है, जिसे हम ई एस लिखते हैं, ई प्लस एस, यानी ई एंजाइम के लिए और एस सबस्ट्रेट के लिए दोनों जब जुड़ जाते हैं, यानी चाबी जब ताला के अंदर फिट हो जाती है तो इस, इस कॉम्प्लेक्स को हम यहाँ पर बोलेंगे ई प्लस एस। और बाद में यह complex enzyme substrate complex enzyme product complex में और बाद में एंजाइम अलग हो जाता है और प्रोडक्ट अलग हो जाता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे एंजाइम पुनः पृथक हो गया और प्रोडक्ट है जो अलग हो जाता है। तो इस सिद्धांत के अनुसार आप देखोगे तो आप ऊपर दिया गया एंजाइम सबस्ट्रेट मिलकर के एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स बना रहे हैं और एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स बाद में एंजाइम क्या करता है, सबस्ट्रेट के अंतर्गत कुछ रासायनिक बंधनों में परिवर्तन करता है, जिसके फलस्वरूप एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स है जो एंजाइम प्रोडक्ट कॉम्प्लेक्स में बदल जाता है और एंजाइम प्रोडक्ट कॉम्प्लेक्स बाद में एंजाइम और प्रोडक्ट में परिवर्तित हो जाता है। तो इस संपूर्ण अभिक्रिया में एंजाइम अपरिवर्तित रहता है, जबकि सबस्ट्रेट है जो अंत में प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाता है।
दूसरा है अनुरूप प्रेरण सिद्धांत। यह सिद्धांत कोशलैंड के द्वारा प्रस्तुत किया गया था। इस मत के अनुसार एंजाइम प्रोटीन की क्रिया स्थलों में अभिक्रिया के दौरान सूक्ष्म ज्यामितीय परिवर्तन होता है। यानी उनका ये मतलब मानना है कि एंजाइम के अंदर जो उसकी एक्टिव साइट है, उस एक्टिव साइट्स के अंतर्गत अभिक्रिया के दौरान कुछ है जो कॉन्फ़िगरेशनल चेंज होता है, ज्यामितीय परिवर्तन होता है। कोशलैंड के अनुसार एंजाइम का जो एक्टिव साइट है, इस एक्टिव साइट पर दो ग्रुप उपस्थित होते हैं जिन्हें हम अवलंबन समूह और उत्प्रेरक समूह कहते हैं। जो अवलंबन समूह होता है वो क्रियाधार को यानी इनको है जो एक्टिव साइट पर बंधन के लिए आधार प्रदान करता है, जबकि जो उत्प्रेरक समूह जो होता है वह सबस्ट्रेट को उत्पाद में परिवर्तित करने का कार्य करता है। और ये दोनों समूह अर्थात जो एंजाइम की बात करते हैं तो एंजाइम एक्टिव साइट्स पर ये दोनों समूह अवलंबन समूह तथा उत्प्रेरक समूह पास पास स्थित होते हैं। क्रियाधार एंजाइम के अवलंबन स्थल पर जुड़ जाता है, सॉरी क्रियाधार एंजाइम के अवलंबन स्थल पर स्थित होता है, एंजाइम क्रियाधार सम्मिश्र का निर्माण होता है, कॉम्प्लेक्स का निर्माण होता है। एंजाइम के विन्यास में इस प्रकार परिवर्तन हो जाता है बाद में कि उत्प्रेरक स्थल क्रियाधार के जिस बंध को तोड़ना होता है उसके सामने या निकट आ जाता है, तब बंध तोड़ देता है, जिससे क्रियाधार बाद में उत्पाद में परिवर्तित हो जाता है। बाद में जो एंजाइम उत्पाद सम्मिश्र बनता है वह व्युत्क्रमणीय परिवर्तन होता है, जिसके फलस्वरूप उत्पाद है जो एंजाइम से पृथक हो जाता है। अब इस अनुरूप प्रेरण का सिद्धांत को ताला व चाबी सिद्धांत से ज़्यादा उपयोगी माना गया है, क्योंकि इस सिद्धांत के पक्ष में जो प्रमाण दिए गए उनके अनुसार अभिक्रिया के अंत में एंजाइम अपरिवर्तित रहता है पुनः दूसरे क्रियाधार अणु से क्रिया करने के लिए स्वतंत्र रहता है, जिससे ये प्रमाणित होता है कि एंजाइम की अल्प मात्रा क्रियाधार की बड़ी मात्रा को उत्प्रेरित कर सकती है। वहीं विभिन्न तकनीकों के द्वारा ये प्रमाणित किया जा चुका है कि एंजाइम क्रियाधार सम्मिश्र बनाते समय एंजाइम की सक्रिय स्थल पर विन्यास परिवर्तन होता है। इसके अलावा इस सिद्धांत के द्वारा यह प्रमाणित होता है कि इनहिबिटर्स एंजाइम्स द्वारा, इनहिबिटर्स होते हैं वो एंजाइम द्वारा उत्पाद में परिवर्तन नहीं हो सकता है, क्योंकि यह आलंबक स्थल पर स्थिर हो जाता है परंतु पूर्ण रूप से फिट नहीं हो पाता है, जिससे एंजाइम में विन्यासित परिवर्तन नहीं हो पाता है।
नेक्स्ट है एंजाइम गतिकी। एंजाइम गतिकी से हमारा तात्पर्य है कि किस प्रकार से एंजाइम जैव रासायनिक अभिक्रियाओं को संपन्न करते हैं, अर्थात उनका मैकेनिज्म के बारे में जो बात करते हैं तो इसके अध्ययन को हम एंजाइम गतिकी कहते हैं। एंजाइम नियंत्रित अभिक्रियाओं में दो महत्वपूर्ण कारक, जिसमें अपन पीएच, तापमान और अन्य सभी परिस्थितियों को छोड़ दें तो दो महत्वपूर्ण कारक है जो अभिक्रिया की दर को नियंत्रित करते हैं, वो है क्रियाधार की सांद्रता तथा एंजाइम की सांद्रता। जैसे जैसे अभिक्रिया आगे बढ़ती है अर्थात उत्पाद का निर्माण होता है, क्रियाधार सांद्रता में परिवर्तन होता है। अभिक्रिया की प्रारंभिक दर या गति का मापन उस समय किया जाता है जब क्रियाधार की सांद्रता एंजाइम सांद्रता से काफी अधिक होती है। तो इसे हम ये कह सकते हैं कि शुरू शुरू में जब इनिशियली जब रिएक्शन स्टार्ट हो रही होती है उस समय है जो अभिक्रिया का प्रारंभिक वेग we zero होता है। जब क्रियाधार की सांद्रता बढ़ाई जाती है, यानी यहाँ पर है जो आपका we zero है, और ज्यों ज्यों आप है जो इस अभिक्रिया के अंतर्गत क्रियाधार की सांद्रता बढ़ जाती है, त्यों त्यों अभिक्रिया के वेग की गति है जो बढ़ती जाती है। और ये जो वेग में वृद्धि हो रही है ये रेखीय रूप से वृद्धि होती है तथा एक अवस्था के पश्चात आपके अभिक्रिया की जो दर है वो अधिकतम वेग, जिसे हम वी मैक्सिमम कहते हैं, तक पहुँचने पर है जो स्थिर हो जाती है, क्योंकि इस वी मैक्सिमम स्थिति में सैचुरेशन ऑफ एक्टिव साइट्स, यानी जो एंजाइम के अंदर जो एक्टिव साइट्स होती है वो सारी सारी है जो संतृप्त हो जाती है क्रियाधारों से, इसलिए एंजाइम की समस्त एक्टिव साइट्स संतृप्त होने के कारण अभिक्रिया की दर में अर्थात अभिक्रिया के वेग में परिवर्तन नहीं होता है, अभिक्रिया का वेग है जो नियत बना रहता है। अब इस कंडीशन में जब अपन क्रियाधार की सांद्रता बढ़ाएँगे तो और अधिक वेग बढ़ने की गुंजाइश नहीं होती है, क्योंकि यहाँ पर एंजाइम की सांद्रता है जो एक सीमाकारी कारक के रूप में कार्य करती है। इस कंडीशन में अगर अपन एंजाइम की सांद्रता को बढ़ाएँगे तो अभिक्रिया के वेग में वृद्धि होगी। इस प्रकार की एंजाइम गतिकी के बारे में सबसे पहले कि अभिक्रिया की दर पर क्रियाधार की सांद्रता का प्रभाव क्या होता है, इसके मैकेनिज्म को समझने के लिए जर्मन बायोकेमिस्ट लियोनोर माइकेलिस तथा कैनेडियन फिजिशियन मोड मेंटेन ने इसकी एंजाइम Kinetics के बारे में अध्ययन किया और इस एंजाइम Kinetics को उन्हीं के समान में माइकेलिस मेंटेन Kinetics के नाम से जाना जाता है। और उन्होंने अपने स्टडी के आधार पर यह बताया कि क्रियाधार की वह सांद्रता जिस पर अभिक्रिया का वेग अपने अधिकतम वेग का हाफ होता है, वन बाई टू ऑफ मैक्सिमम, जो कि आपको यहाँ पर नजर आ रहा है। तो इस समय जो आपको ये वेग हाफ नजर आ रहा है, इस समय है जो सबस्ट्रेट की सांद्रता कितनी है, इस सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन को के एम के नाम से जाना जाता है, जिसे हम इस के एम को माइकेलिस मेंटेन कांस्टेंट कहते हैं, जो कि उन्हीं के समान में ये है जो दिया गया है। अर्थात हम कह सकते हैं कि के एम क्या है, तो हमें ये बताना है कि के एम क्रियाधार की वह सांद्रता है जिस सांद्रता पर अभिक्रिया अपने अधिकतम वेग के हाफ वेग पर संपन्न होती है। यानी यहाँ अधिकतम वेग है, इसका हाफ वेग पर है जो इस सांद्रता पर अभिक्रिया संपन्न होगी, half of the maximum velocity. अब माइकेलिस मेंटेन स्थिरांक की बात करते हैं तो आप देखना एंजाइम और सबस्ट्रेट मिलकर के ये तेज गति से अभिक्रिया होती है और एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स का निर्माण होता है। और एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स बाद में एंजाइम प्रोडक्ट कॉम्प्लेक्स में बदलता है और एंजाइम प्रोडक्ट बाद में धीमी क्रिया के द्वारा प्रोडक्ट और एंजाइम में परिवर्तित होता है। तो आप देखो कि एंजाइम और सबस्ट्रेट दोनों जुड़ते हैं तो इसमें ये अभिक्रिया व्युत्क्रमणीय है और इसके अंतर्गत जब एंजाइम सबस्ट्रेट जुड़ करके एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स बनाते हैं तो इसमें है जो अभिक्रिया का स्थिरांक के वन है और एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स अगर वियोजित होकर वो पुनः एंजाइम और सबस्ट्रेट बनाता है तो इस अभिक्रिया का जो कांस्टेंट है वो है के टू। इसी तरह से अगर एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स जब प्रोडक्ट में वियोजित होता है तो इस अभिक्रिया का स्थिरांक है जो के थ्री है। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि जो माइकेलिस मेंटेन कांस्टेंट है आपका के एम, उसको हम इस प्रकार से परिभाषित कर सकते हैं कि एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स के विलोपन का स्थिरांक डिवाइडेड बाय एंजाइम सबस्ट्रेट के निर्माण का स्थिरांक, अर्थात के एम बराबर K two plus K three upon K one.
अब एंजाइम सक्रियता को प्रभावित करने वाले कारक, सबसे पहले क्रियाधार सांद्रता। क्रियाधार सांद्रता की हम बात करते हैं तो एंजाइम सांद्रता व अन्य दशाओं को अगर स्थिर रखने पर क्रियाधार सांद्रता बढ़ाने से अभिक्रिया की दर में वृद्धि होती है। जैसा कि आप इस ग्राफ के अंतर्गत देख रहे हैं कि ज्यों ज्यों सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन बढ़ रही है, आप देख रहे हो त्यों त्यों अभिक्रिया के रेट में भी वृद्धि हो रही है। तो जैसे जैसे क्रियाधार की सांद्रता बढ़ जाती है, एंजाइम के अधिक सक्रिय स्थल है जो ऑक्यूपाई कर ली जाते हैं क्रियाधार को द्वारा, जिससे अभिक्रिया की गति तेज हो जाती है। लेकिन एक निश्चित स्तर के पश्चात अभिक्रिया की दर है जो आप देख रहे हो स्थिर हो जाती है, क्योंकि इस समय है जो सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन बढ़ाने से अभिक्रिया की दर नहीं बढ़ेगी, क्योंकि इसमें जो एंजाइम सांद्रता है वो सीमाकारी कारक के रूप में कार्य करती है। अब अगर हमें और इस अभिक्रिया के वेग को बढ़ाना है तो हमें एंजाइम की सांद्रता को इंक्रीज करना होगा। नेक्स्ट है एंजाइम सांद्रता। यदि माध्यम में किसी एंजाइम विशेष की क्रियाधारों की सांद्रता अधिकता में हो तो एंजाइम की सांद्रता बढ़ाने पर अभिक्रिया की दर में वृद्धि होती है। यानी क्रियाधार सांद्रता अधिक है आप, और उसके अंतर्गत अगर आप एंजाइम कंसंट्रेशन में वृद्धि करते हो तो आप देखेंगे कि एंजाइम की कंसंट्रेशन में वृद्धि करने पर अभिक्रिया की दर है जो लीनियरली बढ़ जाती है। लेकिन एक निश्चित सीमा के पश्चात इन एंजाइम की संपूर्ण सांद्रता अर्थात सभी एंजाइम एंजाइम्स की एक्टिव साइट्स सबस्ट्रेट द्वारा ऑक्यूपाई कर ली जाने पर अभिक्रिया की दर नियत हो जाती है। इसमें है जो सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन क्रियाधार सांद्रता है वो सीमाकारी कारक के रूप में कार्य करती है। अब इस अभिक्रिया की वेग को और अधिक बढ़ाना है तो हमें सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन को बढ़ाना होगा। तापमान, अन्य रासायनिक अभिक्रियाओं की तरह एंजाइम उत्प्रेरित अभिक्रिया भी माध्यम के ताप, तापमान के द्वारा अत्यधिक प्रभावित होती है। चूँकि हम जानते हैं कि एंजाइम प्रोटीन अणु होते हैं, इसलिए तापमान के प्रति अर्थात तापमान परिवर्तन के प्रति एंजाइम अत्यधिक सेंसिटिव होते हैं।
इन एंजाइम उत्प्रेरित अभिक्रियाओं के लिए उनको प्रारंभ करने के लिए इनके आवश्यक एक न्यूनतम तापमान की रिक्वायरमेंट होती है, जो इनका मिनिमम टेम्परेचर कहलाता है। इसके अतिरिक्त जिस तापमान पर ये एंजाइम उत्प्रेरित अभिक्रिया अपने अधिकतम दर से जारी रहती है, वो उसका अनुकूलतम तापमान कहलाता है। और इन दोनों न्यूनतम और अनुकूलतम, इन दोनों सीमाओं के मध्य तापमान में वृद्धि के साथ में अगर हम देखें तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ये न्यूनतम और ये अनुकूलतम, इस तापमान के बीच में जो ये रेंज है तापमान की, इस तापमान रेंज में प्रत्येक 10 डिग्री सेल्सियस तापमान बढ़ाने पर अभिक्रिया की दर में दो से तीन गुना की वृद्धि होती है, जिसे हम क्यू टेन बराबर two to ten, two to three कहते हैं। और अनुकूलतम तापमान जो आपका ऑप्टिमम टेम्परेचर है, इससे अधिक तापमान होने पर अभिक्रिया की दर में कमी आने लगती है। ऐसा इसलिए होता है कि हम जानते हैं कि एंजाइम उत्प्रेरित जो अभिक्रिया होती है उसके अंदर जो एंजाइम प्रोटीन प्रकृति के होते हैं वो अत्यधिक तापमान पर प्रोटीन विकृत होने लगते हैं, जिसके फलस्वरूप एंजाइम्स की क्रियाविधि प्रभावित होती है। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि जो 40 डिग्री यहाँ बता रहे हैं आपको अनुकूल तापमान, तो 40 डिग्री से अधिक तापमान 50, 60 और उससे अधिक तापमान होने पर अभिक्रिया की दर अत्यधिक रूप से प्रभावित होती है। ऐसे कह सकते हैं बहुत ही अभिक्रिया की दर कम हो जाती है। नेक्स्ट है पीएच सांद्रता। एंजाइम माध्यम की पीएच के प्रति अत्यधिक संवेदनशील होते हैं। एक विशेष पीएच परास में ही एंजाइम क्रियाशील होते हैं, इसके बाहर एंजाइम की क्रियाशीलता कम हो जाती है। जैव रासायनिक अभिक्रियाओं के अंतर्गत अधिकतर जो एंजाइम होते हैं वो पीएच चार से सात के मध्य सक्रिय होते हैं और प्रत्येक एंजाइम एक विशिष्ट पीएच में ही अपनी अधिकतम क्रियाविधि अर्थात अनुकूलता को प्रदर्शित करता है। अर्थात हम ये कह सकते हैं कि एक विशिष्ट एंजाइम एक विशिष्ट पीएच पर अधिक सक्रिय होता है। उदाहरण के रूप में हम बात करें तो आप देखेंगे कि इन्वर्टेज होता है वो सब 4.5, परऑक्सीडेज एंजाइम होता है 5.0, एमाइलेज के लिए 7.0 जो कि आपको ग्राफ में दिखाया गया है, यानी एमाइलेज है जो उदासीन पीएच पर कार्य करता है, वहीं कैटेलेज के लिए 8.0 है। तो इस प्रकार से आप देखते हो कि सामान्यतः आप देख रहे हो उदासीन पीएच जो 7.0 है उसके नीचे की तरफ यानी जो पीएच का मान सात से कम होता है तो एंजाइम की क्रियाविधि अधिक होती है, लेकिन सात से ऊपर होने पर एंजाइम की क्रियाविधि कम हो जाती है। लेकिन अत्यधिक कम पीएच पर भी एंजाइम की क्रियाविधि कम होती है। तो ये है कि जनरली पीएच का मान चार से अधिक होने पर अभिक्रिया की, की दर में वृद्धि होती है और ये वृद्धि लगभग जो पीएच सात तक बनी रहती है। उत्पादों का संचयन। अभिक्रिया में बने उत्पाद, जो उत्पाद बनते हैं उनकी सांद्रता भी है जो अभिक्रिया की दर को प्रभावित करती है, क्योंकि जो उत्पाद होते हैं बने हुए वो अगर निर्माण स्थल से विस्थापित नहीं किए जाते हैं तो वो है जो इस अभिक्रिया में आप ये कह सकते हो कि वो है जो फीडबैक के रूप में कार्य करते हैं और एंजाइम की क्रियाविधि को प्रभावित करते हैं। उत्पादों के संचयन से क्या होता है कि अभिक्रिया विपरीत दिशा में होने लगती है, इसे हम फीडबैक इनहिबिशन करते हैं। साथ साथ ये उत्पाद क्या करते हैं कि एंजाइम सतह पर उत्पादों का संचयन होने से एंजाइम निष्क्रिय हो जाता है। वहीं उत्पाद का जो पीएच होता है वो अभिकारकों से भिन्न होता है, जो कि अभिक्रिया के लिए प्रतिकूल प्रभाव दर्शाता है। फिर जल वियोजन। जीवदुरी के अंतर्गत हम देखते हैं कि जल की अनुकूलतम परास में एंजाइम को क्रियाशीलता बढ़ती है तथा जल की मात्रा कम होने पर सक्रियण कम होने लगता है, एक्टिवेशन। इसलिए ड्राई सीड्स में अर्थात सूखे बीजों में जल की मात्रा 10 से 12 परसेंट के करीब होती है और इतना कम होने पर एंजाइम निष्क्रिय हो जाते हैं। और शुष्क बीजों को जल में डालने पर जल वियोजन के फलस्वरूप एंजाइम सक्रियता बढ़ने लगती है तथा ये सक्रियता ऑप्टिमम लेवल तक पहुँच जाती है, जिसके फलस्वरूप इन बीजों का अंकुरण में सहायता मिलती है। नेक्स्ट है सक्रिय कारक। कुछ एंजाइमों की क्रियाशीलता के लिए अत्यधिक अल्प मात्रा में अकार्बनिक तत्वों या आयनों की आवश्यकता होती है। इन अकार्बनिक पदार्थों को सक्रिय कारक तत्व कहते हैं और ये आयन एंजाइम क्रियाधार सम्मिश्रण निर्माण में भाग लेते हैं तथा इनकी अनुपस्थिति में कुछ विशिष्ट एंजाइम सक्रिय नहीं होते हैं। और मुख्यतः अपने सक्रिय कारक तत्वों की बात करते हैं तो हमें sodium, potassium, magnesium, zinc, molybdenum आदि देखने को मिलते हैं। प्रोटीन विष, एंजाइम प्रोटीन के अणु होते हैं, इसलिए सभी प्रोटीन विष एंजाइम सक्रियता पर विपरीत प्रभाव डालते हैं। एग्जाम्पल की हम बात करें तो हैवी मेटल्स के अंतर्गत देखते हैं सिल्वर, सीसा, पारा, है ना, उसके अलावा फ्लोराइड, साइनाइड, कार्बन मोनोऑक्साइड आदि एंजाइम की त्रिविमीय स्ट्रक्चर को विकृत कर देते हैं, जिससे एंजाइम की सक्रियता प्रभावित होती है।
नेक्स्ट है एंजाइम इनहिबिटर्स। एंजाइम इनहिबिटर्स की बात करते हैं तो इनहिबिटर्स यानी एंजाइम की क्रिया को बाधित करना, अर्थात वे पदार्थ या यौगिक अणु जो एंजाइम की क्रियाशीलता में बाधा उत्पन्न करते हैं, बाधक होते हैं, उन्हें एंजाइम इनहिबिटर्स या एंजाइम संबंधक कहते हैं। एंजाइम संबंधन दो प्रकार से हो सकता है। पहला है प्रतियोगितात्मक या प्रतिस्पर्धात्मक संबंधन, यानी इसके अंतर्गत हम जानते हैं कि एंजाइम्स की, एंजाइम्स और सबस्ट्रेट के बीच में है जो सबस्ट्रेट की एंजाइम की एक्टिव साइट्स के साथ में कंपटीशन होता है, लेकिन यहाँ पर सबस्ट्रेट के समान मिलता जुलता अन्य पदार्थ है जो एंजाइम की एक्टिव साइट्स के साथ में बाइंड हो जाता है, वो सबस्ट्रेट के साथ में प्रतिस्पर्धा करता है, जिसके फलस्वरूप सबस्ट्रेट को पर्याप्त मात्रा में एक्टिव साइट्स में मिल नहीं पाती है और एंजाइम की विक्रिया दर है जो कम हो जाती है। यहाँ पर आप देखेंगे एंजाइम और सबस्ट्रेट मिलकर के, और जब इनहिबिटर्स जुड़ जाता है तो एंजाइम एक्टिव साइट जो है वो इनहिबिटर से ऑक्यूपाई जाती है, जिसके फलस्वरूप सबस्ट्रेट के लिए वो एक्टिव साइट नहीं मिल पाती है, तो सबस्ट्रेट है जो मुक्त रह जाता है, वो है जो एंजाइम से जुड़ नहीं पाता, जिसके फलस्वरूप है जो अभिक्रिया की दर कम हो जाती है। तो इस प्रकार से जब सबस्ट्रेट और एंजाइम सॉरी इनहिबिटर्स दोनों समान होते हैं संरचना में, तो इनके बीच में आपस में एंजाइम की एक्टिव साइट्स के लिए प्रतिस्पर्धा होती है। दूसरा है, और इस प्रकार के जो प्रतिस्पर्धा का संबंधन है इसका उदाहरण हम पहले भी पढ़ चुके हैं, जैसे मेलोनिक अम्ल है। मेलोनिक अम्ल और सक्सिनिक अम्ल संरचना में समानता दर्शाते हैं, जिसके फलस्वरूप मेलोनिक अम्ल क्या करता है, इनहिबिटर्स के रूप में कार्य करता है और सक्सिनिक डिहाइड्रोजनेज की अभिक्रिया का संबंधन करता है। तो जब मेलोनिक अम्ल सक्सिनिक डिहाइड्रोजनेज से उसकी एक्टिव साइट से बंधित हो जाता है तो सक्सिनिक डिहाइड्रोजनेज एंजाइम सक्सिनिक अम्ल को फ्यूरिक, फ्यूमेरिक अम्ल में परिवर्तित नहीं कर पाता है। दूसरा है वो है आपके नॉन कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर्स या अप्रतियोगितात्मक संबंधन, यानी इस प्रकार के जो सॉरी इस प्रकार के जो पदार्थ होते हैं वो क्रियाधार से प्रतिस्पर्धा नहीं करते हैं, बल्कि एंजाइम्स के साथ में जुड़ करके उसकी त्रिविमीय संरचना को प्रभावित करते हैं, जिसके फलस्वरूप एंजाइम की जो एक्टिव साइट्स होती है उसके अंदर कॉन्फ़िगरेशन चेंज होता है, उसकी त्रिविमीय ज्यामितीय संरचना बदल जाती है, जिसके फलस्वरूप वो है जो अपने सबस्ट्रेट के साथ में क्रिया नहीं कर पाता है। अब प्रतियोगितात्मक संबंधन के अंतर्गत हम देखते हैं मरकरी, सिल्वर, लेड, साइनाइड, है ना, इत्यादि जो पदार्थ है, और इसके अलावा आपके डाई आइसोप्रोपिल फ्लूरोफॉस्फेट, है ना, आदि है जो ये नॉन कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर्स की श्रेणी के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट आपका जो है वो है एलोस्टेरिक मॉड्यूल मॉड्यूलन अथवा पुनर्भरण संबंधन। एलोस्टेरिक से हमारा तात्पर्य है कि ऐसे पदार्थ जो एंजाइम की संरचना को परिवर्तित कर दे। कई बार हम देखे, देखते हैं कि उपापचयी परिपथ के अंतर्गत अंतिम उत्पाद का जब उसके अंतर्गत संचयन हो जाता है तो वो उत्पादन, उत्पाद है जो स्वयं के उत्पादन को संबंधित करता है और इसे हम फीडबैक इनहिबिशन करते हैं। यानी इस अभिक्रिया में देख रहे हो ए से बी बन रहा है, बी से सी बन रहा है, सी से डी बन रहा है, डी से ई बन रहा है और ई से पी बन रहा है। तो इसका जो इस अभिक्रिया का जो अंतिम उत्पाद पी है वह उत्पाद अपने ही निर्माण को बाधित करता है। और इस प्रकार जब कोई अंतिम उत्पाद इस संपूर्ण अभिक्रिया में किसी भी एक जगह जाकर के किसी एंजाइम्स की अभिक्रिया को बाधित करे, रोक देता है, तो इससे अंतिम उत्पाद का निर्माण रुक जाता है। तो इस प्रकार के हम फीडबैक इनहिबिशन को एलोस्टेरिक मॉड्यूलन भी कहते हैं। अब यहाँ पर आप देखोगे इस अभिक्रिया के अंतर्गत अंतिम उत्पाद जो पी है उसका संचयन होने से एंजाइम की सक्रियता रुक जाती है। ऐसा पदार्थ इस पूरे परिपथ के अंतर्गत किसी एंजाइम के यानी E N one, E N two, E N three, E N four, E N five, इनमें से किसी भी एंजाइम्स को जाकर के उसकी क्रियाविधि को रोक सकता है। यानी उस एंजाइम की जो आकृति है उसके अंदर कंफर्मेशनल चेंजेस कर देता है, जिससे उसकी एक्टिविटी प्रभावित होती है। और जो ऐसे एंजाइम होते हैं, ऐसे एंजाइमों को एलोस्टेरिक एंजाइम कहते हैं, जिनके अंतर्गत ऐसा संरूपण परिवर्तन होता है। उदाहरण की हम बात करें तो ग्लाइकोलाइसिस पथ के अंतर्गत जो ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट का जब संचयन हो जाता है तो ये glucose six phosphate hexokinase enzyme की सक्रियता को रोक संबंधित करता है और इस प्रकार का संबंधक एलोस्टेरिक संबंधक कहलाता है। यानी यहाँ पर कौन होगा? आपकी ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट है जो एलोस्टेरिक संबंध के रूप में कार्य करता है।
एलोस्टेरिक मैकेनिज्म की जब बात करते हैं तो कुछ पदार्थ है जो एंजाइम की क्रियाशीलता को बढ़ाते भी है, तो इस प्रकार के पदार्थों को हम एलोस्टेरिक एक्टिवेटर कहते हैं। और कुछ ऐसे पदार्थ होते हैं जो एंजाइम की क्रियाशीलता को बाधित करते हैं, रोकते हैं, उसको हम एलोस्टेरिक इनहिबिटर कहते हैं। तो यहाँ पर देखो एलोस्टेरिक एंजाइम्स के अंतर्गत दो कैटेगरियां हैं, एलोस्टेरिक संबंधक, एलोस्टेरिक संबंधक मतलब आप देखेंगे तो इसके अंतर्गत दूसरा है एलोस्टेरिक सक्रियक। यहाँ पर आप देखेंगे एलोस्टेरिक मॉड्यूलेशन के अंदर दो प्रकार के पदार्थ होते हैं, एक होता है एलोस्टेरिक संबंधक, दूसरा होता है एलोस्टेरिक सक्रियक। यहाँ पर आपका एक एंजाइम है, यहाँ पर आपका ये एंजाइम है, ये एंजाइम एलोस्टेरिक एंजाइम कहलाता है क्योंकि ये इसकी एक्टिव साइट है, ये इसकी साइट फॉर इनहिबिटर्स है, इनहिबिटर यहाँ से जुड़ता है और साइट फॉर एक्टिवेटर, एक्टिवेटर यहाँ से जुड़ता है। तो यहाँ तीन साइट है इसके अंदर, एक तो है एक्टिवेटर के लिए साइट है, एक इनहिबिटर के लिए साइट है, एक है सबस्ट्रेट के बाइंड होने के लिए एक्टिव साइट है। एक्टिव साइट्स, इनहिबिटर साइट्स और एक्टिवेटर साइट्स। अब अगर एक्टिवेटर आकर के इसे जुड़ जाता है तो उस समय तो अभिक्रिया जारी रहती है, लेकिन इनहिबिटर अगर इस, इसमें आकर के जुड़ जाता है इस साइट पर तो उस समय है जो सबस्ट्रेट इससे बाइंड नहीं हो पाता है, क्योंकि इनहिबिटर के इस जुड़ने से उस एंजाइम के अंतर्गत कंफर्मेशनल चेंज हो जाता है, इसके फलस्वरूप वो एक्टिव साइट्स है उसका रूप चेंज हो जाता है, तो सबस्ट्रेट है जो उसके साथ में बाइंड नहीं हो पाता है, जो कि आपको यहाँ पर इस यहाँ पर दिखाया गया। जैसे ये इनहिबिटर जुड़ गया तो सबस्ट्रेट की जो ये, सॉरी, सबस्ट्रेट के लिए जो एक्टिव साइट थी उस एक्टिव साइट्स के अंदर चेंजेस हो गया, जिसके फलस्वरूप सबस्ट्रेट इसके अंदर फिट नहीं हो पाता है। धन्यवाद।